नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
खतियानी जोहार यात्रा का दूसरा चरण आज से शुरू। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की खतियानी जोहार यात्रा का दूसरा चरण मंगलवार से कोडरमा से आरंभ होगा। वे 18 जनवरी को गिरिडीह, 23 को सिमडेगा और 24 को चाईबासा, वहीं 30 को सरायकेला खरसावां और 31 जनवरी को जमशेदपुर में यात्रा से संबंधित कार्यक्रमों में भाग लेंगे। यात्रा का तीसरा चरण फरवरी और चौथा चरण भी मार्च महीने में होना संपन्न होगा। अपनी यात्रा के क्रम में मुख्यमंत्री हर जिले में लोगों से सीधा संवाद स्थापित करेंगे। वे रोड शो के साथ साथ सरकार की विभिन्न कल्याणकारी योजनाओं के लाभुकों से भी बातचीत करेंगे। जनसभाओं में वे राजनीतिक विरोधियों पर निशाना साधेंगे। बता दें, झामुमो के केंद्रीय समिति सदस्य सह राज्य समन्वय समिति के सदस्य विनोद पांडे के मुताबिक संगठनिक बैठकों में यात्रा की तैयारियों को अंतिम रूप दिया गया। पहले चरण की तरह खतियानी जोहार यात्रा के सभी चरणों में सफल बनाने के लिए पार्टी कृत संकल्पित है। उल्लेखनीय है कि खतियानी जोहार यात्रा का पहला चरण 8 दिसंबर से 16 दिसंबर तक आयोजित हुआ था। इस दौरान मुख्यमंत्री ने गढ़वा, पलामू, गुमला, लोहरदगा, गोड्डा और देवघर में हुए कार्यक्रमों में हिस्सा लिया और अधिकारियों संग बैठकें की। Jharkhand में 22 जनवरी तक सुबह में कोहरा या धुंध और बाद में आंशिक बादल छाए रह सकते हैं। मौसम विभाग की माने तो 17 व 18 जनवरी को Jharkhand के दक्षिणी एवं निकटवर्ती मध्य भाग में सुबह में कोहरा या धुंध और बाद में आंशिक बादल छाए रह सकते हैं, जबकि शेष भागों में आसमान मुख्यतः साफ रहेगा और मौसम शुष्क रहेगा। मौसम विभाग के अनुसार 17 व 18 जनवरी को Jharkhand के दक्षिणी एवं निकटवर्ती मध्य भागों में सुबह में कोहरा या धुंध और बाद में आंशिक बादल छाए रह सकते हैं, जबकि शेष भागों में आसमान मुख्यतः साफ रहेगा और मौसम शुष्क रहेगा। वहीं उन्नीस व बीस जनवरी को Jharkhand में कहीं कहीं सुबह में कोहरा या धुंध के बाद में आंशिक बादल छा सकते हैं। वहीं इक्कीस व बाईस जनवरी को भी सुबह में कोहरा या धुंध और बाद में आंशिक बादल छा सकते हैं। बसंत पंचमी 26 जनवरी को मनाई जाएगी। इस साल बसंत पंचमी का त्यौहार 26 जनवरी को मनाई जाएगी। इस साल माघ शुक्ल पंचमी 25 जनवरी 2023 को दोपहर बारह बजकर चौबीस मिनट से होगी और 26 जनवरी 2023 को सुबह दस बजकर अट्ठाईस मिनट पर खत्म होगी। इसलिए बसंत पंचमी 26 जनवरी को मनाई जाएगी। मान्यता है कि बसंत पंचमी के दिन माँ सरस्वती की पूजा करने से माँ लक्ष्मी और देवी काली का भी आशीर्वाद मिलता है। पंचांग के अनुसार माघ माह के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि का प्रारंभ 25 जनवरी दिन बुधवार दोपहर बारह बजकर चौंतीस मिनट से हो रहा है। इस तिथि का समापन अगले दिन 26 जनवरी गुरुवार को सुबह दस बजकर अट्ठाईस मिनट पर होगा। उदया तिथि की मान्यता के अनुसार इस साल बसंत पंचमी या सरस्वती पूजा 26 जनवरी को है।
Jharkhand में कक्षा आठवीं तक के स्कूल 20 जनवरी तक बंद। कड़ाके की ठंड और शीतलहर के चलते जिला प्रशासन ने कक्षा आठवीं तक के स्कूल 20 जनवरी तक के लिए बंद कर दिए हैं। जिला अधिकारी के आदेश के बाद डीआईओएस ने दिशा निर्देश जारी किए हैं। वहीं कक्षा नौ से बारहवीं तक के स्टूडेंट की पढ़ाई चलती रहेगी। बता दें, पिछले कई दिनों से शीतलहर और कड़ाके की ठंड पड़ रही है। ऐसे में जनजीवन अस्त व्यस्त है। स्कूल जाने में बच्चों को कोई परेशानी नहीं हो सके, इसके लिए जिला प्रशासन कक्षा एक से लेकर आठवीं तक के सभी बोर्ड के स्कूलों को 20 जनवरी तक के लिए बंद कर दिए हैं, जबकि कक्षा नौ से लेकर बारहवीं तक के स्टूडेंट की पढ़ाई रोजाना चलेगी। इस संबंध में जिला अधिकारी ने आदेश दिए हैं। सीएम आवास घेरने पहुँचे अनुबंध कर्मियों का गुस्सा फूटा। Jharkhand में उग्रवादियों को सरेंडर कराने के लिए सरकार सरेंडर पॉलिसी बनाती है, लेकिन Jharkhand की स्वास्थ्य सेवा की रीढ़ अनुबंध कर्मियों के बारे में उसके पास कोई सोच नहीं है। हम लोग 10 से 15 साल से सदर अस्पताल समेत राज्य के तमाम अस्पतालों में अपनी सेवा दे रहे हैं। हम अनुबंध पर काम करते हैं। सरकार हमारी सेवा को अस्थायी करे ताकि हमारी भी भविष्य सुरक्षित हो सके। ये बातें मुख्यमंत्री आवास का घेराव करने पहुँची स्वास्थ्य अनुबंध कर्मियों ने सोमवार को कही है। उन्होंने कहा है कि सरकार को जल्द से जल्द अनुबंध कर्मियों को नियमित करने की प्रक्रिया शुरू करनी चाहिए। Jharkhand राज्य एनआरएचएम, एएनएम, जीएनएम अनुबंध कर्मी संघ और Jharkhand राज्य अनुबंध पारा चिकित्सा कर्मी संघ के सदस्य राज्य के कोने कोने से Ranchi पहुँचे थे। ये लोग कांके रोड स्थित मुख्यमंत्री आवास का घेराव करने जा रहे थे, लेकिन पुलिस वालों ने बहला फुसलाकर उन्हें राजभवन की ओर डाइवर्ट कर दिया। आठवीं बोर्ड के लिए आवेदन शुरू। Jharkhand में कक्षा आठवीं बोर्ड परीक्षा का फॉर्म सोमवार से जमा होगा। इसे लेकर जैक ने दिशा निर्देश जारी कर दिया है। फॉर्म ऑनलाइन जमा होगा। विद्यार्थी 16 जनवरी से लेकर 16 फरवरी तक फॉर्म जमा कर सकते हैं। वर्ष 2023 की परीक्षा अप्रैल के अंत या मई के प्रथम सप्ताह में शुरू हो सकती है। फॉर्म Jharkhand एकेडमिक काउंसिल की website jac dot Jharkhand dot G O V dot in के माध्यम से ऑनलाइन जमा लिया जा रहा है। डीईओ द्वारा अनुमोदित विद्यालय के विद्यार्थियों को ही आवेदन जमा करने की अनुमति दी जाएगी। आवेदन जमा करने की जानकारी जैक वेबसाइट पर भी उपलब्ध है। लातेहार में नक्सलियों का हमला, कर्मियों के साथ मारपीट। Jharkhand के लातेहार जिले के चंदवा में नक्सलियों ने रेल लाइन साइट पर रविवार की देर रात हमला कर दिया। इस दौरान नक्सलियों ने सभी कर्मियों को एक जगह पर जमा किया और काम बंद करने की धमकी दी। उन्होंने कर्मियों से कहा है कि Jharkhand प्रस्तुति कमेटी के टिंकू जी से बात किए बगैर काम नहीं करें। इस दौरान उग्रवादियों ने कुछ कर्मियों के साथ मारपीट भी की। जैसे ही सूचना मिली, पुलिस मौके पर पहुँची और पूरे मामले की जानकारी ली। अभी स्थिति सामान्य है। बता दें, पतरातू से सोननगर तक बन रही थर्ड रेल लाइन के निर्माण कार्य में लगी केईसी कंपनी के केंदुआ टांड स्थित साइट पर रविवार की रात उग्रवादियों ने हमला किया है।
रामगढ़ विधानसभा उपचुनाव की सुगबुगाहट तेज। Jharkhand के रामगढ़ विधानसभा में उपचुनाव की सुगबुगाहट तेज होने लगी है। हालांकि अभी चुनाव की तारीख की घोषणा नहीं हुई है। इसके बावजूद विभिन्न राजनीतिक पार्टियां अभी से ही तैयारियां शुरू कर दी है। आजसू प्रमुख सुदेश कुमार महतो के निर्देशानुसार रामगढ़ विधानसभा उपचुनाव को लेकर प्रखंडवार प्रभारियों की नियुक्ति की गई। इसको लेकर आजसू पार्टी के केंद्रीय मुख्य प्रवक्ता डॉक्टर देवशरण भगत ने कहा है कि गांव एवं वार्ड स्तर के कार्यकर्ताओं की टीम को और मजबूत करने तथा सदस्यता अभियान की गति को और तेज करने के उद्देश्य के साथ रामगढ़ के प्रत्येक ब्लॉक के प्रभारियों की नियुक्ति की गई। उन्होंने कहा है कि सभी प्रभारी उपचुनाव की तैयारियों को लेकर ग्राम संवाद करेंगे। dumka पुलिस और एसएसबी को मिली बड़ी सफलता। गणतंत्र दिवस के पहले dumka जिले के पुलिस को एसएसबी की पैंतीसवीं बटालियन के सहयोग से बड़ी सफलता हाथ लगी है। पुलिस ने उग्रवाद प्रभावी शिकारीपाड़ा प्रखंड के काराकाट पहाड़ से भारी मात्रा में विस्फोटक, नक्सली साहित्य तथा माओवादी संगठन व पीएलजीए से जुड़े बैज बरामद किए हैं। एसपी अंबर लकड़ा और एसएसबी के कमांडेंट एम के पांडे ने पुलिस कार्यालय में आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि गुप्त सूचना मिली थी कि शिकारीपाड़ा के काराकाट पहाड़ और आसपास के वन क्षेत्र में नक्सलियों द्वारा विस्फोटक छिपा कर रखे गए हैं। सूचना के सत्यापन एवं बरामदगी के लिए एक छापेमारी दल का गठन किया गया, जिसमें काराकाट पहाड़ी के निचले हिस्से में उथली मिट्टी दिखाई पड़ी, जहां कुछ झाड़ी और पेड़ लगाए गए थे जो सूखे हुए थे। यहां मिट्टी और रखी गई झाड़ी को हटाने पर प्लास्टिक बोरा में नियोजेल जिलेटिन 200 पीस और इलेक्ट्रिक डेटोनेटर 411 पीस बरामद किए गए। मेडिकल कॉलेज में दाखिला के नाम पर 16 लाख की ठगी। पश्चिम बंगाल में मेडिकल कॉलेज में दाखिला दिलाने के नाम पर 16 लाख रुपए की ठगी करने वाले एक व्यक्ति को पुलिस ने Jharkhand से गिरफ्तार किया है। खड़गपुर के घाटाल थाना की पुलिस ने ठगी के आरोपी को Jharkhand के लातेहार जिले के चंदवा थाना क्षेत्र स्थित कामता गांव से गिरफ्तार किया है। उनका नाम संजय साव है। जानकारी के अनुसार कुछ महीने पहले एक अखबार में एक निजी मेडिकल कॉलेज में एमबीबीएस कोर्स के लिए एडमिशन का विज्ञापन प्रकाशित हुआ था। गुमला में मिल रहा एक रुपया में स्टील का बर्तन सेट। सिंगल यूज प्लास्टिक के खिलाफ एक कदम आगे बढ़ाते हुए गुमला नगर परिषद ने एक छोटी सी पहल की है। गुमला शहर में Jharkhand का पहला बर्तन बैंक खुला है। सोमवार को बर्तन बैंक का उद्घाटन डीसी गुमला सुशांत गौरव, नगर परिषद अध्यक्ष दीपक नारायण उरांव, एसडीओ सदर रवि जैन, उपाध्यक्ष कलीम अख्तर, लोक अभियोजक अनिल पांडे तथा कार्यपालक पदाधिकारी संजय कुमार ने संयुक्त रूप से किया।
उपायुक्त ने नगर परिषद की इस पहल को अभिनव तथा अनुकरणीय बताया है। उन्होंने कहा है कि छोटी सी पहल सर्कुलर इकोनॉमी का अच्छा उदाहरण है। खिलौना बैंक और बर्तन बैंक की तर्ज पर गुमला में पुस्तक बैंक बनाया जा सकता है। वहीं अध्यक्ष दीप नारायण उरांव ने कहा है कि ज़्यादातर लोग शादी ब्याह, सालगिरह और बर्थडे पार्टी जैसे आयोजन में भोजन पानी सर्व करने के लिए थर्मोकोल प्लेट और प्लास्टिक गिलास जैसे सस्ते साधन उपयोग करते हैं। मिड डे मील में अब सलाद और पापड़ हुआ शामिल। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने प्रधानमंत्री पोषण शक्ति निर्माण योजना के तहत मिड डे मील के मेन्यू में आंशिक संशोधन किया है। इसमें विभिन्न दिनों के लिए अलग अलग मेन्यू शामिल किए गए हैं ताकि भोजन रुचिकर हो सके। संशोधित मेन्यू में अंडे के दिन में बदलाव किया गया है। बच्चों को निर्धारित दिन मिड डे मील में सलाद और पापड़ भी मिलेगा। विभाग के सचिव के रवि कुमार ने इसे लेकर आदेश जारी कर दिया है। सचिव ने अनिवार्य रूप से निर्धारित मेन्यू के अनुसार ही बच्चों को मिड डे मील देने का सख्त आदेश दिया है। Jharkhand में 60 से ज़्यादा ब्रांडेड शराब बाजार से गायब। राज्य की शराब दुकानों में करीब 60 से ज़्यादा ब्रांडेड शराब आउट ऑफ मार्केट हो गए हैं। यहाँ की दुकानों में मनपसंद ब्रांड की शराब की आपूर्ति नहीं होने से बिक्री बाधित है, जिसके चलते उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग का राजस्व भी प्रभावित हो रहा है। ब्रांडेड शराब नहीं मिलने से राज्य के आधा दर्जन जिले के सहायक आयुक्त उत्पाद ने शराब आपूर्ति करने वाली कंपनियों, थोक विक्रेताओं से पत्राचार किया और इसकी कॉपी विभागीय अधिकारियों को भी दिया है। हेमंत सोरेन ने केरल के सीएम से की शिष्टाचार भेंट। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने केरल के मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन से तिरुवनंतपुरम में शिष्टाचार मुलाकात की है। इस मौके पर दोनों राज्यों के मुख्यमंत्री ने विभिन्न मुद्दों पर चर्चा की। दोनों राज्य के मुख्यमंत्री ने हर क्षेत्र में एक दूसरे का सहयोग करने की बात भी कही है। इसके अतिरिक्त मुख्यमंत्री ने केरल के तर्ज पर Jharkhand के पर्यटन को विकसित करने में सहयोग करने का आग्रह किया। केरल के पर्यटन सचिव के एस श्रीनिवास ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के समक्ष केरल के पर्यटन को लेकर प्रेजेंटेशन दिया है। इस मौके पर पर्यटन मंत्री पी एम मोहम्मद रियाज, केरल के मुख्य सचिव डॉक्टर वी पी जाय एवं अन्य उपस्थित थे। 30 जनवरी से Jharkhand में चलेगा कुष्ठ उन्मूलन पखवाड़ा। Jharkhand में 30 जनवरी से कुष्ठ उन्मूलन पखवाड़ा चलाया जाएगा। 15 दिनों तक चलने वाले इस पखवाड़े में Jharkhand से कुष्ठ रोग के सफाये का संकल्प लिया जाएगा। बता दें, आइए कुष्ठ रोग से लड़े और कुष्ठ को इतिहास बनाए, इसी थीम के साथ वर्ष 2023 में Jharkhand में कुष्ठ के विरोध अभियान चलाया जाएगा। इसकी शुरुआत राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की पुण्यतिथि एवं राष्ट्रीय कुष्ठ उन्मूलन दिवस 30 जनवरी से होगी। इस दिन से राज्य में कुष्ठ उन्मूलन पखवाड़ा की शुरुआत होगी और जन जागरूकता के लिए कई कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे।
परीक्षा पे चर्चा पेंटिंग प्रतियोगिता। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की परीक्षा पे चर्चा से पूर्व सोमवार को Ranchi में आर्ट एंड पेंटिंग से जुड़ी एग्जाम वॉरियर प्रतियोगिता का आयोजन हुआ है। Ranchi सांसद संजय सेठ की मौजूदगी में आयोजित कार्यक्रम में Ranchi के 45 छोटे बड़े स्कूलों से जुड़े 1509 से अधिक बच्चे शामिल हुए। एक घंटे के इस प्रतियोगिता में बच्चों ने अपनी रचनात्मक का जबरदस्त प्रदर्शन किया है और परीक्षा पे चर्चा से संबंधित कई कलाकृति बनाई है। आदमखोर तेंदुआ के लिए आज हो सकती है कयामत की रात। आदमखोर तेंदुआ को पकड़ने में जुटी टीम की अभी तक की तमाम कोशिशें बेकार साबित हुई है। हैदराबाद के नवाब सफल अली खान उस तेंदुए को पिछले तीन जनवरी से ढूंढ रहे हैं, लेकिन अब तक सफलता हाथ नहीं लगी। इसी बीच एक उम्मीद की किरण दिखी है। बता दें, वन विभाग के सूत्रों के मुताबिक तेंदुआ ने रविवार को एक बकरे को शिकार बनाया है। सूत्रों का कहना है कि आदमखोर तेंदुआ अपने शिकार को ले जाने के लिए रात के वक्त गांव में आ सकता है, इसलिए संबंधित गांव में आज रात तेंदुआ को ट्रैकोलाइज करने की तैयारी की गई। आदमखोर तेंदुए को पकड़ने आज शिकारी नवाब सफत अली आज उस गांव में डेरा डालने जा रहे हैं। अगर तेंदुआ अपने शिकार को ले जाने के लिए गांव में पहुंचता है तो उसे ट्रैकोलाइज कर दिया जाएगा। Jharkhand में नगर निकाय चुनाव। Jharkhand में नगर निकाय चुनाव पहेली बनकर रह गया है। राज्य सरकार के द्वारा बार बार एक्ट में संशोधन किए जाने के कारण नगर निकाय चुनाव अब तक लटकता रहा है। ऐसे में नगर पालिका अधिनियम में संशोधन विधेयक पास होने के बाद यह संभावना जताई जा रही है कि अप्रैल से पहले चुनाव कराना संभव नहीं है। हालांकि Jharkhand राज्य निर्वाचन आयोग ने इस संबंध में प्रारंभिक तैयारी शुरू करते हुए भारत निर्वाचन आयोग से पाँच जनवरी 2023 को प्रकाशित नई वोटर लिस्ट को उपलब्ध कराने को कहा है। धन्यवाद।